समाज ने न्यायाधीशों को मनुष्यों द्वारा किए गए किसी भी कार्य या व्यवहार को न्याय देने की शक्ति दी है। इस शक्ति के आधार पर न्यायाधीश कानून लागू करके एक मजबूत लोकतंत्र का निर्माण कर सकते हैं। इसलिए देश के प्रधान न्यायाधीश उदय ललित ने आज यहाँ जोर देकर कहा कि कानून के हर छात्र को न्यायपालिका को एक मजबूत पेशा मानना चाहिए।
महाराष्ट्र राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय वारंगा द्वारा न्यायमूर्ति ललित को सम्मानित किया गया। वह उस समय अभिनंदन का जवाब देते हुए बोल रहे थे। सम्मान समारोह में सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस भूषण गवई, चीफ जस्टिस की पत्नी अमिता ललित, बॉम्बे हाई कोर्ट के chief justice Dipankar Datta, Bombay high court nagpur bench के प्रशासनिक जज Sunil Shukre, justice Prasanna Varhade, justice Atul Chandurkar, justice Anil Kilor मौजूद थे। महाराष्ट्र नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के चीफ जस्टिस, सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जस्टिस विकास सिरपुरकर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मंच पर विजेंद्र कुमार और अन्य मौजूद थे। साथ ही बड़ी संख्या में विश्वविद्यालय के लॉ कोर्स के छात्र और फैकल्टी सदस्य मौजूद थे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.